साथियों, हेल एक दोर्मेंट रहते हुए, मुझे बीस साल से भी जादा सबय हो चुका है। आप मेंसे कई लोग बर्सों से मेरे साथ काम कर रहे हैं। और मैं तो कहूंगा मेरा सब भागया है का आप जासे साथियों के साथ मुझे काम करने का आउसर मिला है। आप जानते हैं कि मैंने हमेशा कैपसिटी बिलिंग पर कितना जोर दिया है। मुझे खुशी है कि आज आप सब सीविल सर्वंट के बीच मिशन कर्मियोगी एक बड़ा अभ्यान बन चुका है। मिशन कर्मियोगी का मकसद है सीविल सर्वंट के फूल पोटेंशल का उप्योग कर रहा है। कैपसिटी बिलिंग कमिशन इस अभ्यान को पुरी मजबूत्री से आगे बढ़ा रहा है। मेरा यह भी मानना है कि ट्रेनिंग और लर्निंग कुछ महिनों की आपचारिकता बनकर नहीं रहनी चाहिए। इसलिए ट्रेनिंग और लर्निंग से जुड़ा क्वालिटी मट्रियल हर जगह हर समय उपलद्ध हो। इसके लिए आई गॉट प्लेटफर्म बनाया गया है। अब सभी नए रिक्रूट्स को आई गॉट पर कर्मयोगी प्रारम के ओरियंटेशन मोडिल के साथ भी ट्रेन किया जा रहा है। साथियों, बीते वर्षों में सरकार ने बिरोकिसी को एक और बंधन से मुक्ति दिलाई है। ये बंधन का प्रोटोकॉल और हरायरी का बंधन। आप जानते हैं कि हरायरी के बंधनों को तोड़ने की शुरुआत भी मैंने खुद किया है। मैं लगाता है। सेक्रेटरी से लेकरके आसिस्टं सेक्रेटरी तक से मिलता हूँ। मैं ट्रेनी अप्सरों के साथ मलाखात करता हूँ। हमने डिपांट्मेंट के भीतर हर किसी की भागे दरी बढ़ाने के लिए नए आइडियाज के लिए केंदर सरकार में भी चिंतन सिभीरी को बढ़ावा दिया है हमारे प्रयासों से एक और बड़ा बढ़ावाया है पहले बरसों तक राज्यों में रहने के बाद ही अधिकारियों को डेपुटेशन पर केंदर सरकार में काम करने का अनुभव मिलता थ यह किसी से और किसी ने नहीं सोचा होगा कि अगर इन अधिकारियों के पास केंदर सरकार में काम का अनुभवी नहीं होता तो वो केंदर हम के प्रोग्राम को जमीन पर लागू कैसे करेंगे हमने असिस्टन सेक्रेटरी प्रोग्राम के जरिए इस गैप को भी भरने का प्र सिखने को मिलता है हमें इस तरह की इलोवेशन को आगे बढ़ाना है इन प्रयाशों को परणामों के लिए और सिखर को ले जाने के लिए निरंतर कोशिश कर लिए